सौर मंदल में जहां बाकी ग्रहों पर सूरज की रोशनी चंद मिनिटों में पहुँच जाती है वहीं एक ऐसा भी ग्रह है जहां सूरज की रोशनी पहुचने में 5-6 दिन लगते हैं 14 नवंबर 2003 में एस्ट्रोनॉमर माइकली ब्राउन, चैट तुरुजिलो और डेविड एल रेबिनोविट्स ने सजना डॉफ प्लैनिट की खोच की थी ये काईपर बैल्ट से बहुत ज़्यादा दूरी परिस्थित हैं पर ओर्ट क्लाउड के भीतरी किनारे पर सूरज से इसकी दूरी 937 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है मतलब कि सूरज से किसी भी ग्रह की अब तक की सबसे ज़्यादा दूरी है एक अनुमान के अनुसार सेजना का व्यास लगबग 1600 किलोमीटर तक हो सकता है हम अभी तक इस ग्रह के बारे में सभी आंकडे मात्र अंदाजे के अनुसार ही निकाल पाई है जैसे हमें नहीं पता कि ये ड्रॉफ प्लैनिट कैसा दिखता है इसकी बनावट कैसी है और इसकी सता कैसी है एक अनुमान के अनुसार सेजना पर मीधी राइस और वाटर राइस होने की संभावना है